आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP ANM training 2022 के फॉर्म के बारे में। अगर दोस्तों आप लोग भी UP ANM training के लिए फॉर्म को फिल कर रहे हैं और आपकी जो फीस है वो जमा नहीं हो पा रही है, या फिर आपने फीस जमा की और आपका जो ट्रांजैक्शन है वो फेल्ड हो गया और आपके खाते से पैसे भी कट गए और आपकी जो फॉर्म में अपडेट नहीं हुई है, तो ऐसे में दोस्तों आप लोग अपनी फ़ीस को कैसे अपडेट करा सकते हैं और साथ ही में आप लोग UP ANM centre की फ़ीस को कैसे पेमेंट कर सकते हैं, इसके बारे में आज की इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी लेके आए हैं। सो अगर आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देख लेंगे तो आपको UP ANM training centre की आसानी से आप लोग अपनी फ़ी को पेमेंट कर पाएंगे और फ़ी पेमेंट करते वक्त आपका जो ट्रांजैक्शन फेल्ड हुआ है उसे आप लोग रिफंड करा पाएंगे या फिर आप लोग अपने फॉर्म को अपडेट करा पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि UP ANM की फ़ी को कैसे पेमेंट करते हैं। फ़ी पेमेंट करने के लिए हम आपको शुरू से स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बताने वाले हैं। जैसा कि हम आ चुके हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, इस वेबसाइट का लिंक हम आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ANM वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आप लोग अपने फॉर्म को फ़ी पेमेंट करें, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ये फी पेमेंट आप लोग 25 जून 2022 तक कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कोई भी डेट नहीं है। आप लोगों को बता दें जो आपके फ़ोन नंबर पे रजिस्ट्रेशन नंबर सेंड किया गया था वही रजिस्ट्रेशन नंबर आप लोग यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। इसके बाद आपको जो पासवर्ड रिसीव हुआ था आपके फ़ोन पे वही पासवर्ड आप लोग यहाँ पे फिल कीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉगिन का, आप लोग इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसा कि दोस्तों हम यहाँ पे अपने फॉर्म को लॉगिन करके और फाइनल स्टेप पर पहुँच चुके हैं। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे अपने फॉर्म की डिटेल को अच्छी तरीके से चेक करनी है। अगर आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई भी मिस्टेक लग रही है तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैक टू एडिट का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने फॉर्म में बैक आ जाना है और आप अपने फॉर्म को एडिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका फॉर्म में जो डिटेल भरी गई है वो सारी बिल्कुल सही है तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा फॉर्म फाइनल सबमिट का और पे फीस का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारा जो फॉर्म है वो वहाँ पे फाइनल सबमिट हो चुका है और साथ ही में अब हमें यहाँ पे फी पेमेंट करना पड़ेगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जी हमारी फीस 100 रुपीज़ है और इसके साथ हमें प्लस बैंक चार्ज देना पड़ेगा। और फी पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पे पे ऑनलाइन इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ऊपर आपकी डिटेल देखने को मिली, जैसा कि आपका नाम, mother name, father name, mobile number, email ID, ये सारी डिटेल देखने को मिलेगी। इसके बाद दोस्तों आपका जो पेमेंट मेथड है जो यहाँ पे आपको 8 तरीके के देखने को मिलेंगे। अगर दोस्तों आप लोग क्रेडिट कार्ड से अपने फी पेमेंट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको 18 रुपये एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। अगर आप लोग डेबिट कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे 5 रुपये का यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। अगर आप लोग यहाँ पे रुपए डेबिट कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे 4 रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। और अगर आप लोग यहाँ पे रुपए क्रेडिट कार्ड के जरिए पेमेंट कर रहे हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे 15 रुपये 60 पैसे का कुछ आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। अगर दोस्तों आप लोग इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से फी पेमेंट कर रहे हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे 18 रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। और अगर आप लोग यहाँ पे यूपीआई के थ्रू फी पेमेंट कर रहे हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे 4 रुपये का एक्स्ट्रा फी पेमेंट करना पड़ेगा। बाकी आप लोगों को बता दें कि कैश के थ्रू फी पेमेंट यहाँ पर नहीं हो पा रही है, उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। बैंक जाके आप लोग चालान जमा करेंगे और बैंक की तरफ से अपडेट जल्दी नहीं हो पा रहा है। तो आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन ही फी पेमेंट कीजिएगा। और पेमेंट मेथड को फिल करने के लिए आपको साधारण से फी पेमेंट करना है, जैसा कि हम आपको आगे दिखा रहे हैं। जैसा कि हमने यहाँ पे अपना डेबिट कार्ड को सिलेक्ट किया, यहाँ पे आपको देख सकते हैं डेबिट कार्ड सिलेक्ट करने के बाद हमारा जो 104 रुपये फ़ी है वो यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन हमारे अकाउंट से 105 रुपये फ़ी कटेंगे। तो हमारा यहाँ पे कार्ड नंबर डालना है, अकाउंट होल्डर नेम जिस नाम से हमारा अकाउंट है वो हमें यहाँ पे फिल कर देना है। हमारे जो भी कार्ड पे एक्सपायरिंग डेट होगी वो हमें यहाँ पे फिल कर देना है। साथ ही में हमारे जो भी CVV होगा वो हम यहाँ पे फिल कर देंगे। इसके बाद पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे जिस कार्ड पे जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे एक OTP आएगा। OTP आने के बाद आपको OTP को फिल करना है। फिल करने के बाद आप लोग सबमिट वाला बटन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपकी जो भी फीस होगी वो पेमेंट हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका यहाँ पे फ़ी का जो ट्रांजैक्शन है वो फेल्ड हो रहा है और कुछ स्टूडेंट के पैसे बैंक से नहीं कटते, उनकी तो चलो कोई बात नहीं, वो दोबारा ट्राई कर लेंगे या फिर उन्हें ऑप्शन मिल जाएगा कि आपका किस वजह से बैंक की तरफ से पैसा कटा नहीं है। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके बैंक के खाते से पैसे कट गए हैं और उनका यहाँ पर अपडेट नहीं हुआ है। तो ऐसे में स्टूडेंट यहाँ पर क्या करेंगे वो आप लोग यहाँ पे समझिएगा। जैसा कि आप लोग को यहाँ पे बता दें कि इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई ऐसा लिंक नहीं है जिस पे डुअल पेमेंट वेरिफिकेशन आपको देखने को मिले। आप लोगों को बता दें अगर आपके बैंक अकाउंट से फी पेमेंट कट गया है और आपके फॉर्म में दोबारा पेमेंट मांग रहा है तो दोस्तों आप लोगों को करना क्या है कि आपका जो भी बैंक अकाउंट है, जैसा कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या फिर कोई सा भी XYZ bank है, तो दोस्तों आपको उसके टोल फ्री नंबर पे बात करनी है और वहाँ पे आपको अपनी एक कंप्लेंट रजिस्टर्ड करनी है। कंप्लेंट रजिस्टर कैसे करनी है वो आप लोगों को बता दें। सबसे पहले साधारण से आपको गूगल पे टाइप करना है अपनी बैंक का नाम, उसका IFSC code. सबसे पहले आपको यहाँ पे गूगल पे साधारण से टाइप करना है अपनी बैंक का नाम, उसका मोबाइल नंबर, टोल फ्री जो मिलेगा आप लोग उस नंबर पे कॉल कीजिएगा। कॉल करने के बाद आप लोगों की जो कॉल है वो रिसीव होगी, तो उसे आप लोग अपनी प्रॉब्लम बताइएगा कि सर हमने ऑनलाइन ट्रांजैक्शन किया था, हमारा ट्रांजैक्शन फेल्ड हो गया है और हमारा फॉर्म पे अपडेट नहीं हुआ है और दोस्तों हमारा जो अकाउंट से पैसे हैं वो भी कट गए हैं। तो इसके बाद आपका जो भी अकाउंट होगा उस पर एक कंप्लेन रजिस्टर्ड हो जाएगी। कंप्लेन रजिस्टर करने के बाद दोस्तों आपका जो भी पैसा है वो 24 से 48 घंटे में हो सकता है आपके अकाउंट में रिफंड आ जाए, या फिर हो सकता है कि आपने जिस फॉर्म के लिए अप्लाई किया था हो सकता है वहाँ पहुँच जाए। लेकिन 90% जो पैसा होता है वो दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में आता है और 10% जो आपका पैसा होता है वो आपके विभाग में जाता है जहाँ आप लोग फॉर्म को फिल कर रहे थे, अप्लाई कर रहे थे। तो यही है फ़र्क आप लोगों को। अगर आपका यहाँ पे पैसा कट गया तो आप लोग एक कंप्लेंट जरूर कीजिएगा अपनी बैंक के टोल फ्री नंबर पे, आपकी पूरी सहायता की जाएगी और आपका जो भी पैसा है वो 7 से 10 दिन में आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। सो अगर आप लोगों के साथ भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो आप लोग यहाँ पे घबराइए बिल्कुल भी मत ही, और बाकी आपका जो भी पेमेंट आने के बाद आप लोग यहाँ पे दोबारा रीपेमेंट कर दीजिएगा। सो I hope आज की इस वीडियो में आप लोग समझ गए हो कि UP ANM की फ़ी को कैसे पेमेंट करते हैं। लेकिन अगर आपके मन में फिर भी UP ANM की फ़ी से रिलेटिव कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं अनुज आपसे फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।